हेलो नमस्कार जी। Education Knowledge TV channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे आप सभी? जी हां, Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी ने अपना परीक्षा परिणाम 15 व 16 मई को जैसे ही जारी किया, बहुत से विद्यार्थियों के मन में एक ही सवाल था कि हमको फेल क्यों कर दिया गया, हमारे कम नंबर क्यों दिए गए। भाई बहुत ख़राब रिजल्ट Haryana बोर्ड का इस साल का रहा है, तो क्या कुछ कारण रहे हैं, रिजल्ट दोबारा जारी किया जाएगा या फिर नहीं? Haryana के शिक्षा मंत्री ने क्या कुछ कहा है भाई, बड़ा बयान देखिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा भाई, चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, प्रत्येक जानकारी मिलती रहे सबसे पहले। जी हाँ, मैं लेके आया हूँ आप सभी के लिए बड़ी खबर। यहाँ पे देखिएगा भाई, Haryana की जो शिक्षा मंत्री है कंवरपाल गुर्जर। जी हाँ, Haryana में 10वीं 12वीं के बोर्ड रिजल्ट प्रतिशत में गिरावट दर्ज की गई है। इस पर प्रदेश के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर की तीखी प्रतिक्रिया सामने आई है। उसका कहना है कि इस साल सरकार ने नकल पर प्रभावी अंकुश लगाने का काम किया है। प्रश्न पत्र में क्यूआर कोड जैसे तकनीकी अपानक यहाँ पर बोर्ड परीक्षा के नकल रोकने का काम किया है, जिसके कारण ही कोरोना काल के कारण भी परीक्षा परिणाम में प्रतिशत में भारी कमी देखने को मिली है। आपको बता दें, उन्होंने कहा कि अधिकारियों के साथ चर्चा की गई है, जल्द ही बोर्ड रिजल्ट सुधार के लिए कदम उठाएंगे। जी हाँ, यानी कि आगे जो बोर्ड का रिजल्ट बनेगा उसमें सुधार के लिए कदम उठाया जाएगा, लेकिन ये जो रिजल्ट है ये जो का तो रहेगा, ये दोबारा जारी नहीं होगा, शिक्षा मंत्री ने कह दिया भाई। धन्यवाद।